असलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अंदर वीडियो थमनेल देखे कुछ लोगों को ये पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो का टॉपिक क्या है दोस्तों इंडिया के अंदर 7 different types of ads होते हैं अगर इन में बात की जाए तो paid search advertising, native advertising, social media advertising, broadcast advertising, outdoor advertising, display advertising और print advertising दोस्तों घबराएग गमत, आज मैं आपको इन सब ads के बारे में नहीं बताऊंगा आज मैं आपको सिर्फो सिर्फ broadcast advertising के बारे में बताऊंगा और जो है ये लोग हमें कैसे बेखुफ बनाते हैं ये भी बताऊंगा क्या है ये broadcast advertising दोस्तों अगर आसान भाषा में बताया जाए तो आपके घर में TV तो जरूर होगा और आपने 30, 20 या 60 सेकेंड की ad तो जरूर देखे होंगे यहां पर product कितना भी सस्ता हो लेकिन ad जो होता है वो बहुत ही costly होता है और इन ads को दिखाने वाले लोग भी celebrities होते हैं जोस्तों मैं 2004 में tobacco वाला ad जो है वो इंडिया में बैन किया गया था और जो है गुटका कमपनियों ने एक mastermind plan बनाया और गुटके से जो है वो टंबाकू को हटा दिया ताकि TV ads दिखाने में आसानी हो सके इन्होंने एक और separate packet बनवाया जिसमें सिर्फो सिर्फ तंबाकू होता है पहले जब हम गुटका खरीदते थे मतलब मैं तो नहीं खाता जो लोग खाते हैं उनको ये पता ही होगा कि पहले जब गुटका खरीदते थे तो एक ही packet मिलता था अब अगर जाकि गुटका खरीदेंगे तो गुटके के साथ एक और separate packet भी मिलता है जिसमें सिर्फो सिर्फ तंबाकू होता है और जो है गुटके के packing के उपर लिख दिया के free from tobacco और तंबाकू के packing पर लिख दिया के तंबाकू causes cancer तो उसको जितनी quantity में पहले mix किया जाता था लेकिन उससे भी ज्यादा quantity में तोबाकू अब separate बेचा जा रहा है और आप जिने अपने favorite celebrities कहते हो वो लोग पान मसाला और शरब के एड को इस तरह से दिखाते हैं जैसे ये कोई healthcare product हो और क्या आपने सोचा है कि जो celebrity पान मसाला गुटका इसकी एड दिखाता है इसने कभी अपने जिन्दगी में इसको ट्राई किया होगा? क्यों खाएंगे भाई? गुटके के कई सारे research में ये पाया गया है कि गुटके से mouth cancer होता है दोस्तों जिन लोगों से हम inspire होते हैं उन्हीं लोगों से हमें ads के जरीए बेखूफ बनाया जाता है example अपने अजे दिवगन और शारुखान की विमल पान मसाले वाले ad तो जरूर देखोंगे आपने notice किया होगा इस पूरे ad में केसर इलाइची इन दो चीजों को highlight करके दिखाया जाता है जी हाँ दोस्तों केसर और इलाइची के अलावा कुछ भी नहीं है इस गुटके में हाँ ये लो मुझे भी ले किया हो पांच रुपे वाला गुटका और इन ads की वज़ासे हमारे समाज पर कैसा असर पड़ता है ये आप खुद देख लीजिएगा गुटका खाते हैं? जी गुटका काने से तुम लोग का तबियत तो खराब होगा वीडियो दिखाने का सिर्फो सिर्फ यही मकसद था कि समाज में लोगों और खास करके बच्चों पर इसका प्रभाव कैसे पड़ता है तो आज के लिए इतना ही मैं मिलूँगा आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए आला आफिस थैंक्स वह वाचिन